नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। H D F C mutual fund ने एक एन एफ ओ लॉन्च किया है, H D F C mid cap fund. ये एन एफ ओ तेईस नवंबर से शुरू होकर सात दिसंबर तक जाएगा। मतलब सात दिसंबर के पहले जो भी व्यक्ति एन एफ ओ पीरियड के पहले खरीदेंगे दस रुपये से अलॉट हो जाएगा। बाद में इनका रेट बीस रुपया, पचास रुपया, सौ रुपया जो भी होगा एज पर मार्केट कंडीशन आपको वहाँ पे ग्रोथ उस तरह से दिखेगा। जबकि इस फंड का कॉम्बिनेशन अगर देखते हैं तो पच्चीस परसेंट लार्ज कैप में, पच्चीस परसेंट मिड कैप में, पच्चीस परसेंट स्मॉल कैप में और बाकी जो पच्चीस परसेंट बच गया वो फंड मैनेजर पर निर्भर करता है। इन तीनों में से कहाँ लगाएंगे, डेट फंड में रखेंगे, वो फंड मैनेजर पर निर्भर करता है। यानी कि कोई व्यक्ति अगर इस फंड में एक लाख रुपया लगाते हैं तो पच्चीस हज़ार रुपया लार्ज कैप में, पच्चीस हज़ार रुपया मिड कैप में, पच्चीस हज़ार स्मॉल कैप में, पच्चीस हज़ार रुपया फ्लेक्सिबल है, फंड मैनेजर पर निर्भर करता है कि वो कहाँ इन्वेस्ट करेंगे। अब क्वेश्चन ये होता है कि किन लोगों को यहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए। तो इसके लिए मैं ये बोलता हूँ कि एक व्यक्ति जमीन लेके फर्स्ट फ्लोर बना लिए हैं और वहां पे रेंट लगा दिए हैं, कभी रेंट आता है कभी नहीं आता, और वो सोचते हैं कि ऊपर में भी एक फ्लोर बना देते हैं दस लाख रुपया खर्च करके, तो थोड़ा थोड़ा रेंट वहां से भी आने लगेगा, थोड़ा सा कमेटी उठा लेते हैं, थोड़ा सा सेविंग बचा हुआ है, कुछ पैसा हमारे पास है, दस लाख रुपया खर्च करके ये बना देते हैं। वैसे लोगों को मैं बोलता हूं कि एच डी एफ सी वाला जो फंड आ रहा है उसमें आप दस लाख रुपया रख दीजिए और वहां से आप एस डब्ल्यू पी कीजिए। कितना एस डब्ल्यू पी करूंगा, क्या ग्रोथ होगा, इसके लिए फिर से स्टार एस I P के कैलकुलेटर में जाते हैं और यहाँ पे दस लाख रुपया रखते हैं, पंद्रह साल तक रिमेन इन्वेस्टेड रहते हैं और मात्र बारह परसेंट का रिटर्न कैलकुलेट करूं तो चौवन लाख रुपया बन जाता है। जो आप ऊपर में बिल्डिंग बनाने जा रहे हैं दस लाख खर्च करके, क्या वो चौवन लाख रुपया का हो जाएगा? आप कहेंगे कि हाँ हो जाएगा। तो अभी जो नीचे वाला फ्लोर बना है वो कितने में बिक रहा है, और वो अगर इतने का बिक रहा है, दस बारह साल पीछे आपने खरीदा था, आज उतना हो गया है, तो क्या आने वाले पंद्रह साल में भी उतने का ही हो जाएगा? अगर तो उतने का हो जाएगा तो खरीद लीजिए, जो जैसे कर रहे हैं वैसे कीजिए। पर आपको लगता है कि नहीं, जितना ग्रोथ हो चुका है जमीन में, प्लॉट में, फ्लैट में, अब आगे नहीं होने वाला है, तो वो दस लाख रुपया आप यहां झोंकिए, चौवन लाख रुपया जिस दिन बन जाएगा उसके बाद हम पेंशन पे जाते हैं, इस पेंशन को कैलकुलेट करते हैं। चौवन लाख रुपया पेंशन में लिखा और चालीस हजार रुपया इमीडिएट लेना शुरू किया, मतलब आज जो दस लाख रखा पंद्रह साल तक छोड़ दिया, उसके बाद चालीस हजार रुपया पर मंथ पेंशन लेना शुरू किया। आने वाले पंद्रह साल में मात्र दस परसेंट का रिटर्न कैलकुलेट करूं तो बहत्तर लाख रुपया आप कंज्यूम कर लेंगे पेंशन के तौर में, और बाद में बैलेंस बचेगा तिहत्तर लाख चौंतीस हजार रुपया। यदि आपका पोर्टफोलियो जो फंड यहाँ पे लगाए हैं मात्र दस परसेंट का रिटर्न देता है, तो यदि ये ग्यारह परसेंट का रिटर्न दे तो पेंशन तो उतना ही ड्रॉ करेंगे, कांस्टेंट है चालीस हजार रुपये पर मंथ, तो आपके अकाउंट में बहत्तर लाख ही आएगा। परसेंटेज कितना ऊपर नीचे जाए आपको बहत्तर लाख रुपया आएगा। ग्यारह परसेंट के रेट से ये पंचानवे लाख बावन हजार रुपया हो जाएगा। यदि आप वो अगला कंस्ट्रक्शन नहीं करा के ये करते हैं तो इतना पैसा आप नेक्स्ट जनरेशन को ट्रांसफर कर सकते हैं, साथ साथ चालीस हजार रुपये पर मंथ पेंशन भी ले सकते हैं। यहाँ पे दस लाख रुपया लिखते हैं और छह हजार रुपया इमीडिएट पेंशन लेना शुरू करते हैं। दस लाख रुपया जो कंस्ट्रक्शन करने वाले थे वो ना करके इस एनएफओ में पैसा लगा दिया और छह हजार रुपया पर मंथ लेना शुरू किया आने वाले पंद्रह साल के लिए। इलेवन परसेंट का रिटर्न यहाँ पे डिलीवर हो। ये जो एनएफओ आया है H D F C multi cap, यहाँ पे पैसा लगा दिया दस लाख रुपए वन टाइम, छह हजार रुपये लेना शुरू कर दिया। आने वाले पंद्रह साल के लिए सोचा ऐसा करेंगे, छह हजार रुपये पर मंथ आता रहा, दस लाख अस्सी हजार रुपया आपका ड्रॉ हो गया और बाद में बैलेंस बचता है चौबीस लाख चौदह हजार रुपया। यदि इलेवन परसेंट के रेट से रिटर्न हो तो कम होगा तो क्या होगा, कम हो जाएगा, ज्यादा होगा तो क्या होगा, ज्यादा हो जाएगा। चलिए इस टाइम को बढ़ाते हैं, बीस साल कर देते हैं तो पेंशन कितना आ जाएगा, चौदह लाख चालीस हजार। आपने दस लाख दिया था, ये पेंशन तो वापस हो गया। बाद में बैलेंस छोड़ के जाएंगे छत्तीस लाख तिरानवे हजार रुपया नॉमिनी को। यदि पच्चीस साल जिंदा रहे अभी से तब क्या होगा, अठारह लाख रुपया वापस पेंशन आएगा, हर एक तारीख को अकाउंट में आएगा। पासबुक चेक करेंगे छह हजार रुपया आ गया, फिर अगले महीने चेक करेंगे छह हजार रुपया आ गया, वो कांस्टेंट आते रहेगा। लेकिन बाद में पच्चीस साल के बाद यदि पासबुक चेक करेंगे तो उनसठ लाख चार हजार रुपया यहाँ पे आपको दिखेंगे। इस पैसे को आप दो नॉमिनी में ट्रांसफर कर सकते हैं। आपको इसी तरह Mutual फंड के बारे में कुछ और जानना है, इन्वेस्टमेंट के बारे में जानना है, और यदि आप Chandigarh के आसपास रहते हैं तो आप अपने ऑफिस में फैमिली मेंबर के साथ हमसे Financial planning का फिजिकल क्लास करा सकते हैं। आपको ऑनलाइन Mutual फंड में इन्वेस्ट करना है तो लिंक में जाके आप Mutual फंड का अकाउंट ओपन करने के बाद हमसे डायरेक्टली जुड़ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने फैमिली मेंबर्स के साथ जरूर शेयर करें, उन लोगों को शेयर करें जो एक प्लॉट के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, एक रूम के बाद दूसरा रूम, दूसरे के बाद तीसरा रेंट लगाने के लिए बेचैन है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.